अस्सलाम अलेकुम फ्रेंड्स आइकेदा रेसेपी में आप सब का स्वागत है आज हम बनाएंगे हेल्दी राष्टा वो भी आलू और अंडे से आए देखते हैं किस तरीके से बनाया जाता है यह मैंने दो आलू को छिल कर इसको बारिक बारिक ऐसे काटी हूँ लंबे लंबे साइस के अभी मैं इसको पानी में से अच्छी से निकाल लूँगी और बाउल में दाल लूँगी देखे आलू को मैंने पानी में से निकाल कर बावल में ले ली हूँ अभी मैं इसमें दालूँगी गाजर देखे ये मैंने आदा गाजर ली हूँ उसको भी मैंने सेम आलू के जैसा काट दी हूँ अभी मैं इसमें दालूँगी दो चमच गेहु काटा और इसमें दलूंगी दो बारिक कटीवी हरी मिर्ची पाउ चम्मच काली मिरी पाउडर आधा चम्मच कुटीवी लाल मिर्च पाउ चम्मच धनिया पाउडर थोड़ी से बारिक कटीवी कोत्मिल और दालेंगे नमक स्वात के हिसाब से अभी मैं इसमें डालूंगी तीन अंडे का वाइट पीला मैंने निकाल कर रख दी हूँ वो बाद मी यूश करेंगे अंडे का वाइट हम इसमें डाल देंगे अब इन सारी चीज़ को हम अच्छे से मिक्स करेंगे देखे ये अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसे बनाने की तैयारी करेंगे देखिए गैस में मैंने फ्राइ पेन रख दी हूँ इसमें डालूँगी तेल गैस हमें एकदम धीमी आज़ पे ही रखना है पाश्ट नहीं करना है गैस को अभी हम इसमें आलो और गाजर को डाल देंगे हमें इस तरीके से डालना है देखिए हमने तीन इसमें इसको डाल दिये अभी मैं इसको बीच में जगा बनाऊगी इस तरीके से हमें बीच में जगा बनाना है और गैस तो बारीकी रखना है जगा बनाने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे अंडे का पीला वो बीच में हमें डाल देंगे अभी हम गैस को हलका सा फास्ट करेंगे जादा फास्ट नहीं करेंगे सिर्फ हलका सा और अभी इसके उपर भी मैं थोड़ा काली मीरी का पाउडर छिनकूंगी और हमें अभी इससे नीचे से लालो ने तक्के पकाना है ताके अंडा और आलू गाजर हमारे सब पक जाए देखें बीज बीच में हमें तेल ऐसे उपर डालना है ताके उपर से भी यह जम जाए देखें यह नीचे से लालो चुके है अभी हम इससे बड़े ही आराम से पलट लेंगे अग्दम आराम से हमें पलटना है इस थरीके से हमें तारे आलू को पलट लायेंगे कि अब देखिए हमें नीचे की तरफ से भी लाल करना है और अलू भी हमारे अच्छे से पपना चाहिए उसका भी ध्यान देना है देखिए नीचे से भी पप चुके हैं मैं आपको दुखाती है पंटा का देखिए दोरों तरफ से पप चुके हैं अब हम इसको प्लेट पे हिकालेंगे माशालला हमारा हेल्दी नाश्टा बनकर तयार हो चुका है वीडियो पसंद आए तो शेर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में जरूर बताना हेल्दी नाश्टा हमारा कैसे बना अलाह पीजिए